तो आज के टॉपिक में हम बात करने वाले हैं North America की। तो North America की बात करने के पहले एक बार देख लेते हैं कॉन्टिनेंट की एग्जैक्टली डेफिनेशन है क्या। तो देखिए कॉन्टिनेंट का कोई डेफिनेशन नहीं है, है ना। ये एक लार्ज लैंड मास होता है और कॉन्टिनेंट को हम आइडेंटिफाई करते हैं बाय कन्वेंशन, यानी कि ये आम तौर पे जिसको बोला जाने लगा कि हाँ ये कॉन्टिनेंट है, तो उसे हम कॉन्टिनेंट की तरह से जान लेते हैं। इसका कोई स्ट्रिक्ट क्राइटेरिया नहीं है। हाँ, कोशिश की गई कि कुछ क्राइटेरिया बनाने की, बट ऐसा कोई स्ट्रिक्ट क्राइटेरिया नहीं है। ठीक है, तो सबसे पहली बात तो ये हो गई। अब बात करते हैं कि जो सेवन कॉन्टिनेंट्स हैं उनका एरिया वाइज सीक्वेंस और पॉपुलेशन वाइज सीक्वेंस वो आपको एटलीस्ट याद होना चाहिए। तो देखिए, अगर एरिया वाइज हम बात करें तो ऑब्वियसली एशिया लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट है, उसके बाद अफ्रीका हो गया, उसके बाद फिर North America, फिर उसके बाद South America, then Antarctica, Europe और ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, तो एशिया हो गया लार्जेस्ट, ऑस्ट्रेलिया हो गया स्मॉलेस्ट, और नॉर्थ साउथ इस तरह से सीक्वेंस में आएंगे, अंटार्कटिका और यूरोप आएगा। अब अगर पॉपुलेशन वाइज बात करें तो एशिया हो जाएगा नंबर वन, यानी कि एशिया एरिया में भी नंबर वन, पॉपुलेशन में भी नंबर वन। उसके बाद अफ्रीका, तो देखिए दो ऑर्डर तो सेम सेम है। अब यहाँ पे थोड़ा सा पॉपुलेशन में यूरोप आगे हो जाएगा। नॉर्थ साउथ अभी भी सीक्वेंस में ही है, तो बस यूरोप को ऊपर कर देना है, उसके बाद नॉर्थ साउथ आ जाएगा उसी सीक्वेंस में, फिर उसके बाद ऑस्ट्रेलिया और उसके सबसे लास्ट में आ जाएगा अंटार्कटिका। तो ये हो गया एरिया वाइज और पॉपुलेशन वाइज हमारा सीक्वेंस। अब जो ये North America है, इसका जो एरिया है, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हो, ये कितना है, 24 मिलियन किलोमीटर स्क्वायर, 24 मिलियन किलोमीटर स्क्वायर। तो ये जो है वर्ल्ड का जो लैंड सरफेस है उसका ये 16.22% कवर करता है। ठीक है, तो लैंड सरफेस अपने पास कितना है, ऑलमोस्ट 30%, तो इस 30% का 16% ये कवर कर रहा है। फिर इसके बाद इसको आ, सबसे पहले इसके बारे में पता किसको लगा, कोलंबस को पता लगा, है ना। डिस्कवरी हालांकि वर्ड यूज़ कर रहे हैं, है ना, डिस्कवरी वाली थोड़ा सा अजीब भी बात लगती है। तो कोलंबस ने इसको सबसे पहले पता लगाया, जो कि यूरोपियन था। तो किसी यूरोपियन को सबसे पहले कब पता लगा, 1492 में पता लगा। और इसके बाद जिस टाइम तक इसका पता लगा उसके पहले केवल एशिया, यूरोप और अफ्रीका, ये तीन ही कॉन्टिनेंट थे जो कि उस टाइम की जो इन्हीं तीन कॉन्टिनेंट की जो पॉपुलेशन थी उनको नोन था कि हाँ भाई ये तीन दुनिया में तीन चीज़ें, तीन जग, जगहें तो हैं। अब इन तीन के बाद 1492 में पहली बार कुछ नई जगह पता चली, तो इसीलिए इस नई जगह को क्या बोला गया, कॉन्टिनेंट ऑफ न्यू वर्ल्ड। तो ओल्ड वर्ल्ड और न्यू वर्ल्ड ये टर्म कैसे आ गई कि आफ्टर 1492 या ऐसा कहें बिफोर 1492 तीन कॉन्टिनेंट थे जो नोन थे लोगों को, और उसके बाद नए नए कॉन्टिनेंट जैसे जैसे पता लगते गए तो उनको क्या बोल दिया गया, न्यू वर्ल्ड बोल दिया गया। तो इस तरीके से न्यू वर्ल्ड में बाकी के जो कॉन्टिनेंट्स हैं वो आ जाएँगे। अब इसका जो नेम है अमेरिका, ये आ, किसके नेम पे आ, पड़ा, तो ये अमेरिको वेस्पुसी, ठीक। और सराउंडेड है आर्कटिक ओशियन, जैसे अगर मान लीजिए ये हमारा हो गया North America, तो यहाँ क्या है, यहाँ आर्कटिक ओशियन है, और इस तरफ क्या है, इस तरफ अटलांटिक है, और इस तरफ पैसिफिक हो गया। तो ये होगी बात। और इस वाले रीजन में यहाँ ये अपना हो गया North America इस तरह से, और ये हो गया साउथ अमेरिका। हम यहाँ की बात कर रहे हैं इस जगह पे, ठीक है, दोनों का जहाँ पे मर्जिंग हो रहा है उस जगह पे आइलैंड का ग्रुप है, आइलैंड का ग्रुप है, और इन आइलैंड के ग्रुप्स को क्या बोलते हैं, वेस्ट इंडीज़ बोलते हैं, ठीक है। तो वेस्ट इंडीज़ ऐसे कि भाई यूरोपियंस जाना चाह रहे थे इंडिया थ्रू अटलांटिक ओशन, लेकिन बाई मिस्टेक किधर पहुंच गए, अमेरिका साइड पहुंच गए। तो ये हुआ क्या, चलो इंडीज़ की तरफ तो जा ही रहे थे, अब ये इंडीज़ वो वाला इंडीज़ तो नहीं है, तो हमें जाना था ईस्ट वाले इंडीज़ में, तो ईस्ट वाले इंडीज़ में तो पहुंच नहीं पाए, तो इसको क्या बोल दिया जाए, वेस्ट इंडीज़ बोल दिया जाए। तो भाई वेस्ट इंडीज़ जो रीजन है, अभी हम इसका पूरा डिटेल्ड मैप देखने वाले हैं। ये जो रीज़न है ये North America, ये ये जो सब रीजन है, क्या वेस्ट इंडीज़ कोई कंट्री है? नहीं, कोई कंट्री नहीं है ये, ये एक सब रीजन है। कहाँ का? North America कॉन्टिनेंट का। और ये सराउंडेड किससे है? नॉर्थ अटलांटिक ओशन से, कैरेबियन सी से। और इसमें टोटल कंट्रीज़ कितनी आती हैं? थर्टीन आती हैं, ठीक है। तो वेस्ट इंडीज़ क्या है, एक रीजन का नाम है, और इसमें कितनी कंट्रीज़ आती हैं? थर्टीन कंट्रीज़ आती हैं। तो पहले इसके मैप को देखते हैं। ये देखिए भाई, आप यहाँ देख सकते हैं, और अगर हम और डिटेल में बात करें तो यहाँ पास तो भाई ये पूरा मैप है किसका, ये है भाई वेस्ट इंडीज़, हम इन्हीं को वेस्ट इंडीज़ बोल रहे हैं, ठीक है। तो अब एक बार ये देखें कि थोड़ा मोटे मोटे तौर पे देखें वेस्ट इंडीज़ को। तो देखिए वेस्ट इंडीज़ को मोटे तौर पे अगर देखा जाए तो इसको तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। तीन पार्ट कैसे हो गए? तीन पार्ट ऐसे कि ये देखिए चार आइलैंड हैं। एक ये हो गया क्यूबा, एक हो गया जमैका, एक हो गया हायती और एक हो गया प्यूर्टो रिको। ठीक है, तीन ये सॉरी चार जो आइलैंड, इनको मिला करके बोल दिया ग्रेटर एंटिलीज। इसको क्या बोलते हैं? ग्रेटर एंटिलीज। ठीक है भाई, ये हो गया एक पार्ट। अच्छा, इधर यहाँ छोटे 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 आइलैंड्स हैं, इनको सबको मिला दिया जाए तो बन जाएगा बहामाज, द बहामाज। और इस तरफ के छोटे छोटे आइलैंड्स को मिला दिया जाए तो इन सबको मिला के क्या बनेगा? लेजर एंटिलीज। तो तीन रीजन कौन कौन से हो गए? एक हो गया बहामाज, एक हो गया ग्रेटर एंटिलीज और एक हो गया लेजर एंटिलीज। ये तो रीजन की बात हो गई। मतलब वेस्ट इंडीज़ जिसकी हम बात कर रहे हैं, वेस्ट या ये कहें कैरेबियन, वेस्ट इंडीज़ में तो थर्टीन ये इन आइलैंड कंट्रीज़ हो गई, और ये जो रीजन है इसको कैरेबियन रीजन बोलेंगे। तो कैरेबियन रीजन में तीन रीजन मेनली हो गए। एक तो क्या हो गया ग्रेटर एंटिलीज, एक हो गया लेसर एंटिलीज, और तीसरा क्या बताया मैंने, बहामाज। बहामाज को और क्या बोला जाता है? लुकायन आर्किपेलेगो, लुकायन आर्किपेलेगो। ठीक है भाई, अब देखिए अभी हमने रीजन्स देखे, अभी हमने कंट्री नहीं देखी है ना। एक रीज़न ये बहामास वाला हो गया और एक रीज़न ये वाला हो गया, इसमें ये सारे आ गए, और तीसरा रीज़न ये वाला हो गया। यानी इस मैप में अगर देखा जाए तो हम कह रहे हैं कि एक तो ये वाला भाई पार्ट हो गया, एक ये वाला पार्ट हो गया और एक ये वाला पार्ट हो गया। तीन पार्ट में हमने कैरेबियन रीजन को, वेस्ट इंडीज़ की जो थर्टीन कंट्रीज़ हैं, इस इन तीन रीजन्स में इनका लोकेशन है। तो अब हम इनको कंट्री वाइज देख लेते हैं। ठीक है, थर्टीन कंट्रीज़ की हमने बात की थी, थर्टीन का लोकेशन देखते हैं। थर्टीन के अलावा बाकी आइलैंड्स हैं, लेकिन वो आइलैंड्स कैसे हैं? डिपेंडेंट आइलैंड हैं, है ना, तो उनको कंट्री नहीं बोला जाएगा। जैसे मान लीजिए यहाँ देखिए, ये क्या है? वर्जिन आइलैंड, और यहाँ क्या लिखा हुआ है? यूएस। यहाँ ये क्या है? ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड। यहाँ क्या लिखा है? यूके। तो ये जो है आइलैंड, ये किसी न किसी कंट्री पर डिपेंडेंट है, तो इनको हम कंट्री नहीं बोलेंगे। तो अब कंट्री की बात करें तो देखिए रेड से मैंने सर्कल कर रखा है, मैंने रेड से सर्कल कर रखा है। अब इनमें देखिए एक एक करके, पहले जेसीबी की बात कर लेते हैं। जेसीबी क्या है? ये रहा जमैका, क्यूबा और बहामास, तीन तो हो गए भाई। अच्छा, बहामास ये देखिए वही जो ग्रुप ऑफ आइलैंड था, तो ग्रुप ऑफ आइलैंड को हमने बहामास बोला था। ये नसाउ हो गया इसका और इतना, ठीक, ये तो हम कंट्री की बात कर रहे हैं तो बहामास क्या कंट्री भी हो गया, रीजन में भी आ रहा था, है ना, और ये कंट्री हो गया। तो जेसीबी के मतलब क्या हुआ? जमैका, क्यूबा और बहामास। अच्छा भाई, इसके बाद जेसीबी से किसको हटा दिया? डोमिनियन रिपब्लिक। तो हाइती हो गया और डोमिनियन रिपब्लिक हो गया। ठीक है भाई, टोटल कितनी हो गई? फाइव हो गई। अच्छा, इसके बाद बात करें इधर, तो देखिए यहाँ पे एक तो ये हुआ और थोड़ा सा, हाँ ये ठीक है। तो एक हो गया सेंट किटीज एंड नेवीज, एक सेंट किटीज एंड नेवीज, एक तो ये हुआ, ठीक है भाई। एक हो गया सेंट ल्यूसिया, सेंट ल्यूसिया, और एक हो गया Saint Vincent and Grenadines, Grenadines, ठीक है भाई। तो तीन तो हो गए सेंट वाले, एक सेंट क्या है किट्स एंड नेवीज, एक क्या है ल्यूसिया, और एक क्या है विंसेंट एंड ग्रेनेडीन्स, तीन तो हो गए सेंट वाले। अच्छा भाई, अब यहाँ एंटीगुआ और डोमिनिका, अभी हमने डोमिनियन रिपब्लिक देखा था, ये अलग है, डोमिनिका है, ठीक है भाई। तो एंटीगुआ और डोमिनिका, तो ये इस सेंट वाले ट्रायंगल के बीच में आ गए दो, है ना, सेंट वाला ट्रायंगल था। अच्छा, उसके बीच में दो हमने बता दिए, एंटीगुआ और बारबुडा। इसके बाद तीन नीचे यहाँ पे हैं, कौन कौन से हैं? बारबाडोस, ग्रेनेडा और Trinidad and Tobago, Trinidad and Tobago, ठीक है भाई। तो इस तरीके से टोटल थर्टीन कंट्रीज हमने यहाँ पे देख लिया, कैरेबियन रीजन ये रहा, ठीक है। तो एक बार फिर से जेसीबी था, उसके बाद हटाया डोमिनियन रिपब्लिक को, sorry Haiti Republic, Dominican Republic हो गया, और इसके बाद फिर तीन सेंट थे, सेंट किट्स एंड नेवीज, उसके बाद सेंट लूसिया, उसके बाद सेंट विंसेंट एंड ग्रेनेडीन्स, तीन सेंट हो गए। और ऊपर ये जो सेंट का ये वाला जो लाइन है, इसमें बीच में दो कंट-, दो कंट्री हैं, कौन कौन सी? एंटीगुआ एंड बारबुडा और उसके बाद डोमिनिका, और नीचे तीन हो गए, कौन कौन से? Barbados, Grenada, Trinidad and Tobago, ठीक। तो इस तरीके से ये हमने देख लिए थर्टीन कंट्रीज, थर्टीन कंट्रीज, ठीक। अब बात करते हैं, अब बात करते हैं सेंट्रल अमेरिका की, ठीक है। तो सेंट्रल अमेरिका में टोटल सेवन कंट्रीज आ रही हैं, सेंट्रल अमेरिका में सेवन कंट्रीज आ रही हैं। तो सेंट्रल अमेरिका भाई कहाँ है? तो देखिए ये रहा अपना अमेरिका, North America ये, ठीक है भाई, और ये साउथ अमेरिका। और यहाँ भी हमने बात की किसकी? वेस्ट इंडीज़ की बात की। अब वेस्ट इंडीज़ के बाद, वेस्ट इंडीज़ के बाद यहाँ, यहाँ कनाडा है, यहाँ यूएस है, और यूएस के बाद यहाँ मैक्सिको है, ठीक है भाई। तो मैक्सिको और साउथ अमेरिका के बीच यहाँ पे जो कंट्रीज़ हैं, मैक्सिको, इधर ये रहा मैक्सिको और इधर ये रहा साउथ अमेरिका। मैक्सिको और साउथ अमेरिका के बीच ये जो कंट्रीज़ हैं टोटल सेवन, इनको हम क्या बोलते हैं? इनको बोलते हैं सेंट्रल अमेरिका, ठीक है। तो देखिए सेंट्रल अमेरिका में कौन-कौन सी कंट्रीज़ हैं उनको देख लेते हैं। तो सबसे पहले पनामा, इसको हम थोड़ा दूसरा कलर ले लेते हैं, चलिए येलो ले लेते हैं। हाँ, सबसे पहले ये हो गया पनामा, ठीक है भाई। पनामा के बाद कोस्टा रिका, ये रहा कोस्टा रिका। कोस्टा रिका के बाद निकारागुआ, ये रहा निकारागुआ। फिर उसके बाद होंडुरास, होंडुरास ये रहा। फिर उसके बाद अल सल्वाडोर, ये रहा अल सल्वाडोर। फिर उसके बाद ग्वाटेमाला, ये रहा ग्वाटेमाला। फिर उसके बाद बेलीज, ये रहा बेलीज, ठीक। तो इस तरीके से हमने सेवन कंट्रीज देख लिया। फिर से एक बार देखें, फिर से एक बार देखें तो ये रहा पनामा, पनामा के बाद कोस्टा रिका, कोस्टा रिका के बाद निकारागुआ, निकारागुआ के बाद होंडुरास, ठीक। और उसके बाद ग्वाटेमाला, ग्वाटेमाला के बाद अल सल्वाडोर, अल सल्वाडोर के बाद बेलीज, ठीक। तो ये N C P, N C P और ये गुड इवनिंग हो गया, ये बी एच हो गया, ठीक है। तो आप इस तरीके से जैसे भी आपको याद करना है आप इसको याद कर लीजिए। अब इसके बाद सेंट्रल अमेरिका को भी हमने देख लिया। अब सेंट्रल अमेरिका के बाद बचे कौन से, तीन कंट्री, तीन कंट्री बची। एक तो हो गया कनाडा, एक हो गया कनाडा, एक हो गया यूएसए और उसके बाद एक हो गया मैक्सिको, ठीक। तो ये रही टोटल। अब कंट्रीज़ की अगर बात करें तो कितनी हो गई, थर्टीन उधर थी वेस्ट इंडीज़ वाली, सेवन यहाँ हो गई और तीन ये हो गई, तो टोटल कितनी हो गई, टोटल हो गई ट्वेंटी थ्री। तो ये देखिए सारी ट्वेंटी थ्री जो कंट्रीज़ हैं अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में यहाँ पे, सॉरी अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में नहीं है, मतलब इस तरीके से रीजन वाइज। पहले कैरेबियन को हमने ले लिया, तो कैरेबियन में ये यहाँ तक कैरेबियन है, फिर कैरेबियन के बाद, कैरेबियन के बाद फिर एक यहाँ पे ये सेंट्रल अमेरिका वाला फंस गया, ये सेंट्रल अमेरिका है और बाकी के सेंट्रल अमेरिका की कंट्रीज़ ये रही, ठीक है। और बीच में ये तीन हो गए, बीच में ये तीन, कनाडा, मैक्सिको और यूएस, ठीक है भाई। अब, अब बात करते हैं कि इम्पोर्टेंट, एक इम्पोर्टेंट रीज़न की। तो जो North America है साउथ अमेरिका से ही कनेक्टेड है एक इस्थमस से, इसको बोलते हैं isthmus of Panama, isthmus of Panama. तो इस्थमस हो, होता क्या है, ये एक नैरो पीस ऑफ लैंड होता है, नैरो पीस ऑफ लैंड होता है with water on each side that joins two larger pieces of land. जैसे मान लीजिए कि अगर इंडिया, अगर ऐसा होता, ऐसा है नहीं, जैसे मान लीजिए ये इंडिया हो गया और श्रीलंका हो गया। अब अगर मान लीजिए यहाँ पे ये जो पूरा रीजन है पूरा इस तरीके से लैंड, कंटिन्यूअस लैंड होती, तो हम इसको क्या बोल देते हैं, इस्थमस बोल देते हैं, ठीक है, पूरा अगर कंटिन्यूअस रहता तो। तो अभी हम बात कर रहे हैं इस्थमस ऑफ पनामा की। तो देखिए इस्थमस ऑफ पनामा में ये आप मैप देख सकते हो, ये पनामा कंट्री है। ये क्या है, पनामा कंट्री। तो पनामा कंट्री के इधर यहाँ पे क्या है, इस तरफ North America है और इस तरफ साउथ अमेरिका है, ठीक है। उधर North America हो गया, इधर साउथ, ये है Panama city. Obviously Panama, Panama भी कि-, किसमें आ रहा है, North America में ही आ रहा है, है ना, ये कनेक्ट कर रहा है। तो देखिए इसमें हमें दो लोकेशन यहाँ पे देखनी है। एक तो देखिए आप यहाँ कॉलन, एक तो क्या है कॉलन, मतलब अगर शिप को जाना है तो शिप को का ट्रैवलिंग कैसे होने वाला है, शिप का जो ट्रैवलिंग होने वाला है वो इस तरीके से होने वाला है, ये, ये रूट रहेगा, ठीक है भाई, ऐसे। तो इस रूट में एक तो पोर्ट हमारा है पनामा सिटी और एक हो गया कॉलन, ये क्या हो गया कॉलन, ठीक है भाई। जैसे बॉडी में लार्ज इंटेस्टाइन में जो सबसे, अ, लार्ज इंटेस्टाइन का एक पार्ट होता है कॉलन, है ना, तो ये रहा कॉलन, तो कॉलन हो गया और पनामा हो गया। और बाकी आप देख ही सकते हो इधर कैरेबियन सी है, है ना, और इधर पैसिफिक ओशियन है। कैरेबियन सी के बाद इधर अटलांटिक ओशियन और ये पैसिफिक ओशियन, ठीक। अच्छा भाई, अब देखिए, अब हम बात करते हैं कुछ फैक्ट्स की पनामा सिटी, अ, पनामा कैनाल की। तो देखिए पनामा कैनाल जो है इसका टोटल लेंथ कितना है, ये 82 किलोमीटर है। कितना है, 82 किलोमीटर। यानी जो हमने ऊपर रूट अभी दिखाया आपको ये वाला, ये कितना है, 82 किलोमीटर, ठीक। अब देखिए ये जो पनामा कैनाल है ये अब तक का माना गया कि भाई one of the largest and difficult engineering project, बड़ा भारी टास्क था ये, है ना, बड़ा भारी टास्क था। और इतना बड़ा भारी टास्क हमने इसको, अ, क्यों, इसको कंस्ट्रक्ट क्यों किया, तो देखिए ऐसा है कि ये हो गया अपना North America, ठीक है, और ये हो गया अपना साउथ अमेरिका, ये साउथ अमेरिका। अब यहाँ पे अभी क्या है, इस्थमस था, इस्थमस था। अब अगर किसी हमें कुछ गुड्स, कुछ सामान मान लीजिए यहाँ से कहाँ पहुँचाना है, यहाँ पहुँचाना है, तो हमें तो पता है कि यार यहाँ तो माउंटेन भी आएगा, है ना, माउंटेन आएगा, फिर यहाँ पे फॉरेस्ट एरिया भी आएगा। तो हमारे पास जो तरीका है वो यहाँ से यहाँ एक ले जाने का है बाई लैंड रूट, या फिर दूसरा तरीका है कि आप इस तरीके से ये आप ऐसे जाएँ तो क्योंकि अगर बहुत सारा हमारे पास हैवी लोड है तो ये वाला जो तरीका होगा ये थोड़ा कॉस्टली पड़ेगा। कौन सा वाला? ये लैंड रूट। तो हम लैंड रूट के बजाय सी रूट थोड़ा प्रेफर करेंगे। अब सी रूट में ये वाला जो रूट हम बता रहे हैं, ये आज के भी टाइम में अगर देखा जाए तो लगभग इसमें 20 टू 22 डेज़ का टाइम लग जाएगा, ठीक है। और यहाँ थोड़ा सा चैलेंजेस भी रहते हैं। इसके अलावा एक तरीका ये भी हो सकता है कि आप इधर से इधर का करो, ये भी बहुत चैलेंजिंग टास्क है क्योंकि ये पोलर रीजन से होकर के हमें जाना पड़ेगा, ठीक है, बहुत चैलेंजिंग टास्क है। तो इसलिए यहाँ से अगर हमको ये ऐसा रूट मिल जाए तो ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव रहेगा। तो इसे क्रॉस करने में ये, ये वाला जो 82 किलोमीटर का जो हमने रूट बताया, इसको क्रॉस करने में लगभग 10 घंटे लगते हैं, लगभग 10 घंटे लगते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि किस लिए, क्यों ये इतना ज़रूरी था कंस्ट्रक्ट करना, ठीक है। तो देखिए ये अटलांटिक ट्वेंटी ये वाली बात तो हमने कर ही ली है ना। केप हॉर्न से हमें होकर के गुजरना होगा और ड्रेक पैसेज या स्ट्रेट ऑफ मैगलन से, यहाँ पे हम ये बात पढ़ चुके हैं। यहाँ पास ये जो स्ट्रेट है, इस स्ट्रेट को क्या बोलते हैं? स्ट्रेट ऑफ मैगलन, ठीक। तो यहाँ से गुजरना पड़ेगा या फिर आप, आप बेरिंग स्ट्रेट से गुजरना पड़ेगा। अभी आगे आएगा बेरिंग स्ट्रेट, यहाँ ये इधर रसिया है और ये वाला जो रास्ता है, ये जो स्ट्रेट है, इसको क्या बोलते हैं? बेरिंग स्ट्रेट बोलते हैं। तो ये इधर रसिया हो गया, इधर यूएस हो गया। तो यू ये, ये वाला जो अलास्का वाला रीजन है यूएस में आता है ना, कनाडा के ऊपर। तो ये वाला जो स्ट्रेट है इसको बोलते हैं बेरिंग स्ट्रेट। तो ये वाला भी जो रूट है काफ़ी चैलेंजिंग है, तो इसलिए ये टास्क लिया गया। अब ये जो टास्क था इसमें फिंडले वैलेस, फ्रैंक स्टीवेंस और वाशिंगटन गोएथल्स, ये कुछ इंजीनियर्स हैं। और क्योंकि इतना बड़ा टास्क है, 1904 से स्टार्ट किया, 1914 तक में 10 साल में कंप्लीट हुआ है, है ना। हालांकि ये जो टास्क है पहले हिम्मत की गई थी फ्रांस ने, पहले सबसे पहले हिम्मत किसने दिखाई? फ्रांस ने, लेकिन हालत ख़राब हो गई। हालत ऐसे ख़राब हो गई कि एक तो इंजीनियरिंग प्रॉब्लम्स आ ही रही हैं, है ना, आ ही रही थी। इसके अलावा जो वर्कर्स थे उनका मोर्टेलिटी रेट बहुत ज़्यादा था। येलो फीवर और मलेरिया की वजह से लगभग 22,000 वर्कर्स की डेथ हो चुकी थी। बहुत बड़ी बात है, ये बहुत बड़ी बात है कि इतने सारे लोगों की डेथ हो जाए फिर उस प्रोजेक्ट में आप सक्सेसफुल होने के चांस समझ सकते हैं। और लगभग कितना खर्च हो गया था उस टाइम की बात है, है ना, 287 मिलियन यूएस डॉलर, बहुत ज़्यादा अमाउंट है। और ये बैंकरप्ट हो गया था, जिसने भी फ्रांस में जिस पर्सन ने इस काम में, प्रोजेक्ट में हाथ डाला था, वो बैंकरप्ट हो गया था। ना केवल खुद बैंकरप्ट हुआ था, बहुत सारे इन्वेस्टर्स का भी पैसा इसमें डुबो दिया था उसने, ठीक है। उसके बाद फिर यूएस ने इस इस पे इस काम को जिम्मा लिया और 1904 से लेकर के 1914 तक इसको कंप्लीट कर दिया गया। स्टार्टिंग में यूएस ही इस, इसका जो था अथॉरिटी थी यूएस के पास इस कैनाल की, लेकिन बाद में एक ट्रीटी हुई 1977 में। ये ट्रीटी हुई कि भाई जिमी कार्टर उस टाइम पे यूएस के प्रेसिडेंट थे और ओमर ट्रोज ट्रोज टोरिजोस, ओमर टोरिजोस जो थे उस टाइम के जनरल थे, कमांडर ऑफ जनरल, कहाँ के, पनामा के। तो इन दोनों के बीच में ट्रीटी हुआ कि भाई अब जो है पनामा को ही ये दे दिया जाए, पनामा को भी इसको हैंड ओवर कर दिया जाए। तो धीरे धीरे करके फाइनली सेवनटीन सॉरी 1999 में फाइनली अब इसमें पूरी तरह से कंट्रोल किसका हो गया, पनामा गवर्नमेंट का हो गया। तो अब इस टाइम पे जो इसका कंट्रोल है वो किसके पास है, पनामा कनाल अथॉरिटी के पास है। अब क्योंकि यहाँ से जो इनको इनकम होती है उस इनकम की वजह से अब निकारागुआ निकारागुआ भी प्लान कर रहा है कि हम भी इसी तरीके का एक जो है तो कैनाल बना लें, है ना। निकारागुआ का आपने ऊपर लोकेशन अभी देख ही लिया, निकारागुआ कहाँ है, निकारागुआ ये रहा, ठीक है भाई। ये आप देख सकते हैं कि इन लोगों को कितना टास्क पूरा करना पड़ेगा, एक तो ये वाला और एक ये वाला, है ना। तो निकारागुआ भी इसीलिए प्लान कर रहा है कि हम भी कैनाल बनाएं और खूब पैसे कमाएं। तो ये थी बात पनामा की। अब देखिए हम बेरिंग स्ट्रेट की जो बात कर रहे थे, तो बेरिंग स्ट्रेट ये रहा, ये किस जगह की बात चल रही है, ये रहा अपना, ये रहा अपना North America और ये साउथ अमेरिका, ठीक है। और इधर है क्या, इधर है रसिया, ठीक। अब ये कनाडा हो गया, कनाडा का ये वाला जो रीजन है ये क्या है, ये यूएस का है, अलास्का। तो भाई ये वाला जो स्ट्रेट है इसको क्या बोलते हैं, बेरिंग स्ट्रेट। अब बेरिंग स्ट्रेट को ही हम देख रहे हैं, ये देखिए ये अपना बेरिंग स्ट्रेट, इधर इधर है आर्कटिक ओशियन, इधर कौन सा ओशियन है, आर्कटिक ओशियन, और इधर कौन सा ओशियन है, तो भाई पैसिफिक ओशियन है, इधर है पैसिफिक ओशियन, ठीक। तो बेरिंग स्ट्रेट किसे कनेक्ट कर रहा है, ये आर्कटिक ओशियन को और नॉर्थ पैसिफिक ओशियन को कनेक्ट कर रहा है। और अगर थोड़ा जूम किया जाए तो ओशियन के बाद छोटा जो वाटर बॉडी है उसको क्या बोलेंगे, सी बोलेंगे। तो ये है चुक्सी सी, कौन सा सी, चुक्सी सी। और इधर क्या है, बेरिंग सी। ठीक है भाई, तो अगर ब्रॉड सेंस में बात करें तो किसको कनेक्ट कर रहा है? आर्कटिक ओशियन को और पैसिफिक ओशियन को। और अगर थोड़ा सा और इसको जूम किया जाए तो क्या बनेगा? चुक्ची सी को और बेरिंग सी को। ठीक, और ये सेपरेट किसे कर रहा है? तो ये है चुक्ची पेनिनसुला, किधर का? रसिया का। और इधर है सीवर्ड पेनिनसुला, किसका है? अलास्का का। तो अलास्का का सीवर्ड पेनिनसुला है और इधर रसिया का चुक्ची पेनिनसुला है। ठीक, और यहाँ पे कुछ आइलैंड भी हैं, डायमीड डायोमीड आइलैंड। और ये रहा अपना बेरिंग स्ट्रेट, ये रहा बेरिंग स्ट्रेट। इधर यहाँ पे ये गल्फ ऑफ अनाडिर है। तो बस मेन जो आपको नेम याद रखना है वो ये सीक्वेंस याद रखना है कि भाई चुक्ची सी है और इधर बेरिंग सी है, इधर चुक्ची पेनिनसुला है, इधर सीवर्ड पेनिनसुला है। ठीक, तो ये बात हो गई हमारी किसकी? बेरिंग स्ट्रेट की। अब बाकी की बातें हम करेंगे इसके लेक्चर टू में।